हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर फोर जो है the keyboard. इसमें हम लोग जानेंगे Keyboard के बारे में। Keyboard क्या होता है, इसका उपयोग कैसे किया जाता है, इन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो फर्स्ट है अल्फ़ाबेट कीज़, फिर है नंबर कीज़ और फिर है स्पेशल कीज़। इन तीनों के क्या क्या यूज़ हैं, कैसे इनका उपयोग हम करते हैं, उसको जानते हैं। चलिए, A keyboard is the basic part of a computer. एक Keyboard जो होता है वो कंप्यूटर का बेसिक पार्ट होता है। कंप्यूटर कंप्यूटर के पार्ट्स आप लोगों को पढ़ाए थे लास्ट चैप्टर में। कंप्यूटर के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं? कंप्यूटर के सीपीयू, मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड्स, ये सभी कंप्यूटर के पार्ट्स हैं, जिनमें से एक Keyboard भी बेसिक पार्ट्स होता है। We need a keyboard to type anything on a computer. हम लोगों को कंप्यूटर पे कुछ भी टाइप करने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? Keyboard की ज़रूरत होती है। ठीक है। There are different types of keys on a keyboard. There are total one hundred four keys on a keyboard. तो कम ये जो Keyboard होता है हमारा, इसमें अलग अलग प्रकार के कीज़ होते हैं और टोटल इसमें कितने कीज़ होते हैं? 104 कीज़। यहाँ पे कीज़ का मतलब क्या होता है? यहाँ पे कीज़ का मतलब होता है छोटा छोटा बटन। ये जो Keyboard में छोटे छोटे जो बटन होते हैं, इसी को हम लोग कीज़ बोलते हैं। ठीक है। ऐसे जनरली तो कीज़ का मतलब क्या होता है? चाबियाँ। लेकिन यहाँ पे कंप्यूटर में कीज़ का मतलब क्या हो गया? Keyboard के जो बटन होते हैं उसे हम लोग कीज़ बोलते हैं। तो Keyboard में कितने बटन्स होते हैं? Keyboard में 104 कीज़ होते हैं। इसमें अलग अलग प्रकार के कीज़ होते हैं। हम लोग यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, ये Keyboard बना हुआ। अब देखिए यहाँ पे ये डिलीट की है और ये इंटर की है, ये एरो की, और ये जो लॉन्ग सा है इसे स्पेस बार बोलते हैं। ये कैप्स लॉक की है, ये अल्फ़ाबेट की। अल्फ़ाबेट की जहाँ पे अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ए टू जेड लेटर्स लिखे हुए होते हैं, उसे क्या बोलते हैं हम लोग? अल्फ़ाबेट कीज़ बोलते हैं। नंबर कीज़, जहाँ पे नंबर्स होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? नंबर कीज़। और ये डिलीट की, जिससे हम लोग डिलीट कर सकते हैं कुछ भी। और ये फंक्शन की। ओके, इन सबको हम लोग डिटेल से एक एक करके जानेंगे। सो the first है अल्फ़ाबेट कीज़।
There are twenty six alphabet keys on a keyboard. These are used to type letters and sentence. These are not arranged in an alphabetical order. ये Keyboard में इसी तरीके का बना हुआ रहता है कीज़। तो ये जो होता है आपका ट्वेंटी सिक्स टोटल होता है। ए टू जेड कितने लेटर होते हैं? A to Z total twenty six होते हैं। तो Keyboard पे टोटल ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं, पर ये सिस्टमेटिकली ढंग से नहीं होते, मतलब ए टू जेड नहीं स्टार्ट होता है। यहाँ आप लोग देख सकते हैं, यहाँ क्यू से start, Q W E R T Y, तो ये ए टू जेड अरेंज्ड नहीं रहता, पहले ए फिर बी, इस तरीके से ये अरेंज्ड नहीं रहता है, ठीक है। तो इसका उपयोग हम लोग लेटर्स को टाइप करने के लिए, सेंटेंस को टाइप करने के लिए, वर्ड को टाइप के, करने के लिए करते हैं अल्फ़ाबेट कीज़ का उपयोग। नेक्स्ट है number keys. There are marked with numbers from zero to nine. These are use to type numbers. अब देखिए यहाँ पे वन से लेके नाइन तक है ना, ज़ीरो भी है, तो इनका उपयोग हम लोग किस लिए करते हैं? नंबर को टाइप करने के लिए। अगर आपको मान लीजिए कैलकुलेशन करना है कंप्यूटर पे, तो कैलकुलेशन करने के लिए आप नंबर्स टाइप करेंगे तो वो नंबर्स आप कहाँ से टाइप करेंगे? वो नंबर्स आप नंबर्स की के द्वारा ही टाइप करेंगे। फिर नेक्स्ट है स्पेशल कीज़। ये स्पेशल कीज़ है। There are some special keys on the keyboard which are commonly used. Keyboard में कुछ स्पेशल की होते हैं जो कि सामान्यतः यूज किए जाते हैं, जैसे कि space bar. Space bar की का क्या उपयोग होता है? It is the longest key on the keyboard. It is use to add blank space between words, letter और नंबर्स। और ये जो यहाँ पे बना हुआ है ये क्या है? स्पेस बार की है। तो स्पेस बार की जो होता है वो सबसे लंबा की होता है Keyboard का, और जिसका उपयोग स्पेस डालने के लिए किया जाता है किसी भी वर्ड्स या लेटर्स के बीच में। मान लीजिए आपने ए और बी लिखा है, तो इसके बीच में स्पेस डालने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा? इसके बीच में स्पेस डालने के लिए स्पेस बार की का उपयोग किया जाएगा। अगर आपने ए बी ऐसे लिख दिया है और अगर आपने यहाँ पे स्पेस डालना भूल गए, तो आप यहाँ पे माउस पॉइंटर को बीच में ले जाके स्पेस बार की पे अगर एक बार क्लिक करते हैं तो वो बीच में स्पेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए, this name is written wrongly, now press space bar after Riya and see the result. यहाँ पे देखिए रिया शर्मा जो वो बिल्कुल आपस में गलती से लिखा गया है। अगर आप इसे अलग करना चाहते हैं, रिया अलग शर्मा अलग, तो यहाँ पे ले जाके बीच में माउस पॉइंटर को स्पेस बार की पे क्लिक करना है तो रिया अलग हो जाएगा और शर्मा अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से स्पेस बार की का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है इंटर की। ये इंटर की है, सॉरी, ये इंटर की है।
It is also called the return key. Enter key को हम लोग रिटर्न की भी बोलते हैं। It is use to move the cursor to the next line. Enter key का उपयोग कर्सर को नेक्स्ट लाइन में ले जाने के लिए किया जाता है। जैसे मान लीजिए आप कोई सेंटेंस या कोई पैराग्राफ लिख रहे हैं अपने कंप्यूटर में, ठीक है, ये कंप्यूटर है और आप यहाँ पर राइट कर रहे हैं, यहाँ पे लिखे आप this is a boy, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट लाइन में जाना है, तो नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए आपको इंटर पे क्लिक कीजिएगा तो आपका कर्सर नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा और आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है, he is my best friend, जो भी आपको लिखना है। तो इंटर की का उपयोग नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए किया जाता है। फिर है बैक स्पेस की, ये है बैक स्पेस की का symbol. It erases the characters one by one to the left. It works like an eraser on the screen. ठीक है, तो स्क्रीन पे जो हाँ, आपने मिस्टेक हो जाता है लिखने में कुछ भी, तो ये क्या करता है, बैक स्पेस की की मदद से आप उसे इरेज कर सकते हैं, मिटा सकते हैं अपने लेटर्स को। तो ये आप किस साइड से मिटा सकते हैं, ये आप लेफ्ट साइड से मिटा सकते हैं, ठीक है। जैसे आपने यहाँ पे लिखा राम, राम लिखना है तो आपने रोम लिख दिया, ठीक है, तो यहाँ पे तो गलती हो गया, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, ए होना चाहिए था, तो आपको इसको इरेज करना है, ठीक है। तो आप लोग तो ये समझ में आ रहा होगा, ये जो लेटर है ये ओ है और ये एम है, तो ये, ये अगर यहाँ पे यहाँ राम लिखा हुआ है और यहाँ पे राम लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये राइट साइड हो गया और ये लेफ्ट साइड हो गया, ठीक है। अगर यहाँ पे कर्सर आपका है और अगर आप बैक स्पेस की पर क्लिक करते हैं, दबाते हैं, तो आपका लेफ्ट साइड से लेटर रिमूव होगा। अगर आप एक बार बैक स्पेस की क्लिक करेंगे तो ये एम हट जाएगा, फिर आप एक बार क्लिक करेंगे तो ओ भी हट जाएगा, फिर आप एक बार क्लिक करेंगे तो आर भी हट जाएगा। तो ये जो है कर्सर के लेफ्ट साइड से लेटर को रिमूव करता है, कौन, बैक स्पेस की। अब है कैप्स लॉक की, ये देखिए कैप्स लॉक की यहाँ पे पिक्चर है, एक मिनट, ये कैप्स लॉक की का ये पिक्चर है, कैप्स लॉक की ऐसा होता है। इसका उपयोग क्या है, it writes alphabet in upper case. Once caps lock key is pressed the caps lock light turns on. यह जो है अल्फ़ाबेट की जो होता है, ए बी सी डी जो होता है, अल्फ़ाबेट जो होता है, इसको कैपिटल लेटर में लिखने में हमारी मदद करता है, ठीक है। और जब आप कैप्स लॉक की पर प्रेस कीजिएगा तो ये कैप्स लॉक की का एक ऊपर छोटा सा लाइट रहता है, वो ऑन हो जाता है। पहले जब आप टाइप करते हैं तो वो स्मॉल में टाइप होता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे यहाँ पे I am a girl लिखा हुआ है। लेकिन जब आप कैप्स लॉक की पर प्रेस करते हैं तो वो क्या होता है, वो तब कैपिटल लेटर में टाइप होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो कैप्स लॉक की मदद से हम लोग कि, किसी भी सेंटेंस को कैपिटल लेटर में टाइप कर सकते हैं। नेक्स्ट है function key. These are the keys used for special keys of jobs. These are from F one to F two. ये सभी जो कीज़ होते हैं ये स्पेशल कीज़ होते हैं जो कि एफ वन से एफ ट्वेल्व तक होते हैं। ठीक है, इन सभी के अलग अलग कार्य होते हैं। एफ वन के अलग होते हैं, एफ टू के अलग होते हैं, एफ थ्री के अलग होते हैं। इन सभी के अलग अलग कार्य होते हैं। इन सब इन सब के बारे में आप लोग आगे की क्लास में जानेंगे। ठीक है, तो इन इन सभी का उपयोग स्पेशल वर्क को करने के लिए किया जाता है। अब यहाँ पे कुछ फैक्ट्स हैं। क्या है? The sentence the quick brown fox jumps over the lazy dog contains all the twenty six English alphabet. अब देखिए ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है the quick brown fox jumps over the lazy dog, इसमें जो है टोटल आपके ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट आ रहे हैं। ठीक है, इसमें एक भी अल्फ़ाबेट मिसिंग नहीं है। ठीक है, इसमें ए टू जेड टोटल हैं। तो आप लोगों को ये सेंटेंस याद रखना, आप किसी से भी ये क्वेश्चन कर सकते हैं वह कौन सा सेंटेंस है जिसमें टोटल ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट सभी यूज़ होते हैं, तो आप इस ये क्वेश्चन आप किसी से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है, a cursor is a small flickering object which tells the position of mouse pointer. एक कर्सर जो होता है वो छोटा सा ऑब्जेक्ट होता है, छोटा सा दिखता है ना कर्सर मॉनिटर स्क्रीन पे, तो ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है आपका माउस पॉइंटर का पोजीशन दिखाता है। आप जो नीचे माउस से वर्क कर रहे होते हैं तो आप स्क्रीन पर करंटली कहाँ रहते हैं वो आपके पोजीशन को दर्शाता है। कौन? कर्सर दर्शाता है। ओके, सो स्टूडेंट्स आगे हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। ये चैप्टर आपका फिनिश होता है। I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा।